हेलो गाइस, तो इस वीडियो से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं स्प्रिंग बूट में प्रोजेक्ट और हम लोगों ने अभी तक स्प्रिंग बूट में काफ़ी चीज़ें सीख ली, एक बार मैं आपको बता दूं, और उन सब चीज़ एक एक चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी हमें इस प्रोजेक्ट को बनाने में। ये प्रोजेक्ट एकदम सीखने के लिए और मैं बहुत बढ़िया चीज़ें इसमें सिखाऊंगा, काफ़ी मॉड्यूल्स हम लोग सीखने वाले हैं। Then ये एक सिंपल सा प्रोजेक्ट है। Then इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, हम लोग थोड़ा सा इससे बड़ा प्रोजेक्ट लाएंगे। ये सिंपल सा प्रोजेक्ट इसीलिए है क्योंकि जो बची चीज़ें हैं, प्रोजेक्ट कैसे बनाना है, ये सारी चीज़ें हम लोग क्या कर पाएँ, हम लोग सीख पाएँ, और जो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है उसको प्रोजेक्ट में अप्लाई कैसे करना है, ये जो हमारे बेसिक स्टूडेंट्स हैं, जो प्रोफेशनल हैं, वो सारे लोग मिल के इस चीज़ को सीख पाएँ, तो इसलिए हम लोग ये प्रोजेक्ट कर रहे हैं। तो प्रोजेक्ट है स्मार्ट, स्मार्टर कॉन्टैक्ट मैनेजर, या इसको Smart Contact Manager भी बोल सकते हो, Smart Contact Manager, जिसमें हम लोग कॉन्टैक्ट्स को सेव कर पाएंगे। तो सबसे पहले हम अपनी एक प्रोफाइल बना पाएंगे, then हम अपने जितने भी कॉन्टैक्ट्स हैं उनको सेव कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट की इन्फॉर्मेशन, हाँ वही फ़ोन कॉल वाले कॉन्टैक्ट्स, तो उनकी प्रोफाइल मैनेज कर सकते हैं, उनके नंबर मैनेज कर सकते हैं, उनके बारे में कुछ चीज़ें मैनेज कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम लोग स्प्रिंग बूट्स की हेल्प से करेंगे। तो इसमें बहुत सारे मॉड्यूल्स सीखने वाले हैं, एक एक करके मैं सारे मॉड्यूल्स बताता हूँ कि हम लोग क्या सीखेंगे। मैं बार बार कह रहा हूँ क्या सीखेंगे, इसका मतलब बड़े प्रोजेक्ट को बनाने के लिए सबसे पहले कुछ इंपॉर्टेंट मॉड्यूल्स, कॉन्सेप्ट्स पता होने चाहिए। वो सारे मॉड्यूल्स हम लोग इस, इस प्रोजेक्ट, ये वाला प्रोजेक्ट बना के सीखेंगे, then हम लोग कोई बड़ा भी प्रोजेक्ट बनाएंगे। सबसे पहले देखते हैं अभी तक हम लोगों ने क्या कवर किया है। तो अगर मैं यहाँ पे ओपन करूँ, अगर मैं यहाँ पे ओपन करता हूँ स्प्रिंग बूट वाली सीरीज़, तो हम लोग ने काफ़ी चीज़ें स्प्रिंग बूट वाली सीरीज़ में कर, कवर कर ली है। स्प्रिंग बूट का बेसिक सब कुछ कवर कर लिया, इवन रेस्ट एपीआईज भी हम लोग ने कवर कर ली, बट इस, इस वाले प्रोजेक्ट में हम लोग रेस्ट एपीआईज नहीं यूज़ करेंगे। इस वाली सीरीज़ में हम लोग यूज़ करने वाले हैं व्यू के लिए थाइमलीफ। थाइमलीफ एक बहुत बढ़िया इंजन है, टेम्पलेट इंजन है, जिसको हम लोग सर्वर साइड की हेल्प से रेंडर कर सकते हैं। तो जावा में, स्प्रिंग बूट में बहुत आसानी से इसको यूज़ कर सकते हैं। मैंने टोटल अपने इस सीरीज़ में वीडियोस बना के रखी हैं, तो आपको कोई भी दिक्कत, मतलब परेशान परेशान होने की ज़रूरत नहीं। आप जाके सीरीज़ का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। बहुत सारे लोगों ने इस सीरीज़ को देखा है और डेली बेसिस पे देख रहे हैं, तो आप इन सीरीज़ को देख लीजिएगा। सर्वर साइड वैलिडेशन वगैरह आप लगा लीजिएगा, सारी चीज़ें सीख लोगे तो आप लगा पाओगे। तो बेसिकली अगर मैं बोलूँ तो जितने कॉन्सेप्ट हम लोगों ने सीखे हैं Spring MVC से लेकर के, हाइबरनेट से लेकर के, जेपीए से लेकर के, स्प्रिंग बूट से लेकर के, वो सारे कॉन्सेप्ट हम लोग इस वाले प्रोजेक्ट में सीखने जा रहे हैं। आप चलते हैं एक एक मॉड्यूल एक्सप्लोर कर लेते हैं इस प्रोजेक्ट में हम लोग बेसिकली करने क्या वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले ध्यान से, उसके बाद मैं क्या करूँगा, आपको टेक्नोलॉजी बता दूंगा कि कौन कौन सी टेक्नोलॉजी हम लोग इस प्रोजेक्ट में यूज़ करने वाले हैं, ठीक है। तो जैसा हम लोग को पता है, स्मार्टर या स्मार्ट बोलूँगा मैं, Smart Contact Manager बेसिकली एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जिसपे जिसपे हम लोग क्या कर सकते हैं, क्लाउड पे, मतलब क्योंकि हम लोग स्टोरेज प्रोवाइड करेंगे तो क्लाउड पे, क्योंकि कोई भी कर सकता है, कहीं से भी कॉन्टैक्ट को मैनेज कर सकता है। तो जैसे आपने देखा होगा गूगल कॉन्टैक्ट्स, ठीक है। तो यहाँ पे भी आएगा, साइन अप करेगा, साइन अप करेगा, उस अपनी डिटेल्स फिल करेगा, then वो क्या करेगा, कॉन्टैक्ट को स्टोर करना स्टार्ट कर देगा। तो बेसिकली यहाँ पे start collecting your contacts in very smarter way, मतलब आप अपने कॉन्टैक्ट्स को यहाँ पे स्मार्टर तरीके से स्टोर कर सकते हो, बहुत आसान है। सिंपल दो मॉड्यूल, सबसे इंपॉर्टेंट मॉड्यूल जो दो होता है किसी भी सॉफ्टवेयर में, किसी भी प्रोजेक्ट में, वो लॉगिन और log out. That means user का मैनेजमेंट, कैसे लॉगिन करता है उस बंदे को, क्या क्या सबसे पहले ऑथेंटिकेशन करना, क्या क्या उसको ऑथराइजेशन है, क्या क्या वो एक्सेस कर सकता है, क्या क्या चीज़ें कर सकता है, क्या क्या परमिशंस है, तो वो सब चीज़ें हम लोग मैनेज करेंगे। तो मैं यहाँ पे पेंट ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पे एक एक चीज़ लिखता जाता हूँ कि मॉड्यूल्स कौन कौन से हम लोग कवर करेंगे, ठीक है। और ये मैं प्रोवाइड करा दूंगा आपको, जिससे कि जो मॉड्यूल्स एटलीस्ट हम कवर कराएं वो आप कर ही लो। साथ ही साथ में अगर आपको कुछ और एडिशन करना हो तो आप इस प्रोजेक्ट में ऐड कर लो, ठीक है। जैसे शेयरिंग का ऑप्शन हो गया या और भी चीज़ें आप इसमें ऐड कर लो। तो अगर मैं प्रोजेक्ट का नाम लिखूँ तो smart contact manager, basically this is our project, ठीक है। तो ये पहला प्रोजेक्ट है स्प्रिंग बूट में। अब अच्छा, स्प्रिंग बूट के कुछ कॉन्सेप्ट बचे हैं तो मैं आपको बाद में क्लियर कर दूंगा, कोई दिक्कत नहीं। अब इसमें सबसे पहला मॉड्यूल है, जो फर्स्ट मॉड्यूल है वो यूज़र मैनेजमेंट का तो होगा ही। User management means what? User management means कि हमें लॉग इन लॉग आउट तो करना ही करना है। तो सबसे पहले रजिस्टर तो आपको करना ही है, and then log in and then log out तो आपको करना ही करना है। इसको कैसे बनाएंगे हम लोग, बिल्कुल अगर आप सोच रहे हैं स्प्रिंग सिक्योरिटी, तो हम लोग इसमें स्प्रिंग सिक्योरिटी यूज़ करेंगे और मैं आपको सिखाऊंगा भी स्प्रिंग सिक्योरिटी कैसे यूज़ करोगे। तो ये चीज़ें हम लोग यूज़र मैनेजमेंट करेंगे, मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले जब बंदा आएगा तो ये पेज दिखेगा, ये फ्रंट पेज है। अगर आप चाहो तो ये फ्रंट पेज है, चाहो तो इसके नीचे डिज़ाइन कर सकते हो। आप लोग इसमें माहिर हो ही, आप बढ़िया से डिज़ाइन बना सकते हो, इसके बारे में लिख सकते हो, इसके फीचर्स लिख सकते हो, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे मैनेज कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे साइन अप बटन दिख रहा है, that means यहाँ पे क्लिक करके जैसे क्लिक करेगा तो यहाँ पे <coughs> देखोगे एक बढ़िया सा फॉर्म उसको दिख रहा है जहाँ पे अपनी डिटेल्स फिल कर सकता है, एकदम मटेरियल लुक एंड फील है। एंटर योर नेम, यहाँ पे अपना नाम भर सकता है, साथ ही साथ में अपना एड्रेस, ईमेल एड्रेस भर सकता है, एंड then अपना पासवर्ड भर सकता है, एंड then अपना यहाँ पे अबाउट योर सेल्फ भर सकता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें भर सकता है, ठीक है। एक बार मैं फिर से आपको दिखाता हूँ, ठीक है। ब्राउजर मैं यहाँ पे चेंज कर रहा हूँ। तो बेसिकली यहाँ पे हमारा होम पेज है और साइन अप पे क्लिक करेगा तो अपने साइन अप पेज पे आ जाएगा, नाम भर देगा, ईमेल भर देगा, पासवर्ड नया एंटर कर देगा और अपने बारे में कुछ लिख देगा कि मतलब अपने बारे में बाद में इसको एडिट भी कर सकते हैं, बाद में अंदर से आप इसको अपडेट भी कर सकते हैं। बट यहाँ पे एग्रीमेंट और कंडीशंस क्या करेगा, सब कुछ टिक करके जैसे एंटर करेगा that means वो बंदा साइन अप हो जाएगा। और अगर यहाँ पे कुछ दिक्कत आएगी तो पूरी वैलिडेशन हम लोगों ने यहाँ पे लगा के रखी है, तो अगर कुछ भी गलत होगा तो यहाँ से हम लोग रजिस्टर उसको नहीं करेंगे। एकदम स्मार्टर लुक एंड फील है, कोई भी दिक्कत नहीं। दूसरी चीज़, अगर आप कोई फ्रेमवर्क यूज़ करते हो तो वो चीज़ें आपको पता, आपके प्रोजेक्ट में मतलब रिफ्लेक्ट करने लगती हैं। That means अगर आप कोई चीज़ सीख लेते हो तो ऐसा बोलते हैं ना कि अगर आपने इंग्लिश सीख लिया तो आपकी पर्सनैलिटी एकदम रिफ्लेक्ट करेगी, या फिर आपकी बॉडी लैंग्वेज बॉडी लैंग्वेज आपकी अच्छी है तो पर्सनैलिटी आपकी रिफ्लेक्ट करती है। यहाँ पे भी अगर आप कोई टेक्नोलॉजी में अगर आप कोई फ्रेमवर्क यूज़ करते हो तो वो चीज़ें आपके प्रोजेक्ट में रिफ्लेक्ट करती हैं। रिफ्लेक्ट करने का मतलब क्या है, ध्यान से देखिए।
जब हम लोग जेएसपी वगैरह में प्रोजेक्ट बनाते थे तो ऐसा लगता था कि मतलब एक पुरानी टेक्नोलॉजी है, या कह सकते हो कि मतलब जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूँ, जैसे जब हम लोग जेएसपी यूज़ करते थे तो आपके यूआरएल्स इतने क्लीन नहीं होते थे, बट अगर यहाँ पे अगर आप स्प्रिंग बूट यूज़ कर रहे हो, मतलब बोलूँ तो Spring MVC अगर आप यूज़ कर रहे हो तो आपके यूआरएल्स देखो एकदम मतलब क्लियर है। क्लियर कहने का मतलब है आपने अपना होम पेज खोला स्मार्ट कॉन्टैक्ट, ठीक है, तो आपके यूआरएल एकदम परफेक्ट क्लियर है। जब आप साइन अप पे क्लिक करोगे तो आप देखोगे यहाँ पे smart contact slash sign up आ गया। That means आप साइन अप पेज पे आ गए हो, यहाँ पे आप साइन अप कर लोगे। Then जब आप लॉगिन पेज पे आओगे तो स्लैश देखो smart contact slash sign in, और आपके पास यहाँ पे ईमेल और पासवर्ड का एक सिंपल सा ऑप्शन है। तो आपके एकदम मतलब परफेक्टली सब कुछ यूआरएल क्लीन है, इस, इसका बहुत सारा फायदा होगा। अगर आपके यूआरएल क्लीन है तो गूगल जो है वो आपके यूआरएल्स को ज़्यादा प्रेफरेंस देगा as compare to dot J S P या डॉट पी एच पी। तो कोशिश करो हमेशा जब भी कोई वेबसाइट बनाओ तो आपके यूआरएल्स क्लीन बने। फ्रेमवर्क क्या करते हैं, फंक्शनैलिटी प्रोवाइड करते हैं अपने आप से बाय डिफॉल्ट। तो मैंने यहाँ पे कोई भी मेहनत करके यूआरएल्स को क्लीन नहीं बनाया, हमें मिल गया है उसी को हम लोग यूज़ कर रहे हैं। बट जेएसपी वगैरह में आपको यूआरएल्स क्लीन बनाने पड़ेंगे और उसके लिए आपको अलग से मेहनत करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे बाय डिफॉल्ट चीज़ें मिली हैं, इसीलिए इसका नाम फ्रेमवर्क है। फ्रेमवर्क मतलब पहले से बनी बनाई चीज़ें हैं, हम लोग को बस यूज़ करना है। तो जिन्होंने भी जेएसपी या फिर पीएचपी वगैरह पे प्रोजेक्ट बनाया हुआ है, आप ट्रस्ट मी अगर आप फ्रेमवर्क यूज़ कर रहे हो, बूट्स यहाँ पे स्प्रिंग बूट यूज़ करेंगे, थाइमलीफ यूज़ करेंगे, तो यहाँ पे उसका एक बेनिफिट है, आपके प्रोजेक्ट फास्ट बनेंगे, उतनी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, चाहे सर्चिंग करनी हो, चाहे शॉर्टिंग करनी हो, चाहे पेजिनेशन करना हो, चाहे डेटाबेस मैनेज करना हो, चाहे साइन अप करना हो, चाहे लॉगिन करना हो, चाहे सर्चिंग करना हो, कुछ भी करना हो, उतनी मेहनत आपको नहीं करनी पड़ेगी, उतनी मैनुअल कोडिंग नहीं करनी पड़ेगी। सारे फीचर्स कौन प्रोवाइड कर देगा, सारे फीचर्स स्प्रिंग बूट या जो भी आप फ्रेमवर्क यूज़ कर रहे हो वो फ्रेमवर्क आपको फ्री में बना के दे देगा। आपको सिर्फ उसको खाना होगा। That means ऊपर से आपको फॉर्मेलिटी करनी होगी, क्योंकि फीचर्स तो ऑलरेडी बिल्ड है, पेजिनेशन के फीचर्स आपको बिल्ड है, वो क्लास है, वो इंटरफेस उसको आपको यूज़ करना है, वो फीचर्स आपको यूज़ करना है, that's it. तो ये फायदा होता है आपका फ्रेमवर्क यूज़ करने का। ऊपर से फ्रेमवर्क सिक्योरिटी वगैरह भी प्रोवाइड करता है, फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करता है, डिज़ाइन पैटर्न प्रोवाइड करता है, जिसकी हिसाब से आप अगर प्रोजेक्ट बढ़ा रहे हो, इंक्रीज कर रहे हो, उसके साइज बढ़ा रहे हो, यूजर्स बढ़ रहे हैं, तो उस हिसाब से वो फंक्शनैलिटी देगा जिससे आप उसको मैनेज कर पाओ, हैंडल कर पाओ। जेएसपी वगैरह में यही होता है कि अगर आपका प्रोजेक्ट फ्यूचर में बढ़ने लगा तो आप उसको हैंडल करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, बट यहाँ पे फ्रेमवर्क्स आपको फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करते हैं, आप उसको बढ़ा सकते हो। चलते हैं आप लॉग इन करके यहाँ पे देखते हैं। तो सिंपली यहाँ पे साइन अप तो आप समझ ही गए, साइन अप कर लेंगे। तो यहाँ पे साइन अप वाला तो हमारा मॉड्यूल आप समझ ही गए, रजिस्टर एक मॉड्यूल होगा जिसमें हम लोग रजिस्ट्रेशन करेंगे, then हम लॉगिन वाला मॉड्यूल करेंगे। लॉगिन करके मैं आपको दिखाता हूँ। सिंपली मैं लॉगिन पे चलूँगा और यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल दूंगा। सो मैं अपनी ईमेल आईडी एंड पासवर्ड डाल देता हूँ।
और सिंपली मैं सबमिट कर देता हूँ। सो आप देखोगे हमारा यहाँ पे सिंपल सा एडमिन पैनल है। सिंपल आप देखिए यहाँ पे <coughs> जहाँ पे मेरे ऑप्शंस दिख रहे थे, यहाँ पे होम ऑप्शन आ गया, that means हम होम पे आ सकते हैं। और यहाँ पे हमारे नाम लिखा है किस बंदे ने लॉगिन किया हुआ है, और यहाँ पे सिंपल लॉग आउट बटन है, अगर आप चाहो तो लॉग आउट कर सकते हो, यहाँ से भी एग्जिट कर सकते हो। और यहाँ पे start adding your contacts, add new contacts है, सिंपली आप इस बटन पे क्लिक करके अपने नए कॉन्टैक्ट्स को ऐड कर सकते हो if you want. अगर आप ऐड कर क्लिक करोगे तो यहाँ पे ऐड कॉन्टैक्ट, और आपके यूआरएल्स अभी भी क्लीन बनेंगे, लेकिन यहाँ पे ऑप्शन देखिए ये सेलेक्ट हो गया, अभी तक होम बाय डिफॉल्ट सेलेक्ट था, अभी सेलेक्ट हो गया। यहाँ पे सिंपली देखोगे अपना कॉन्टैक्ट नाम डाल दो, उसका निक नेम डाल दो, कॉन्टैक्ट नंबर डाल दो, उसकी ईमेल डाल दो, वर्क एक्सपीरियंस डाल दो। और यहाँ पे मैंने एक टेक्स्ट फील्ड बढ़िया वाली बना के रखा है जिसमें आप बहुत सारी चीज़ें इसके बारे में लिख सकते हो, एक पेज, दो पेज, इवन बोल्ड कर सकते हो, जैसे लिख दो अबाउट this contact, इसको आप सेलेक्ट करके बोल्ड कर सकते हो। तो बेसिकली ये रिच स्टाइलिंग के लिए एडिटर्स आते हैं, वहाँ मैंने यूज़ किया हुआ है। तो आप यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हो, इवन इटैलिक कर सकते हो, बोल्ड कर सकते हो, इसको सेंटर पे कर सकते हो, इसको बीच में कर सकते हो। बहुत सारे एन नंबर ऑफ फीचर्स आपको मिल जाएंगे। और यहाँ पे इस बाद में आप उसको क्या करो, उसकी सिंपल सी प्रोफाइल चूज़ कर लो, that's it. Profile choose करके कॉन्टैक्ट ऐड कर दो, आपका कॉन्टैक्ट ऐड हो जाएगा। कॉन्टैक्ट मतलब सॉफ्टवेयर ने कॉन्टैक्ट्स को सेव कर लिया। अब जब भी आप चाहो एनीवेयर फ्रॉम एनीवेयर, कहीं से भी आप इस वेबसाइट पे लॉगिन करके क्या कर सकते हो, अपने कॉन्टैक्ट्स को देख सकते हो। ज़रूरत पड़ने पे अगर आपको मोबाइल खो गया है या कहीं भी आपको नहीं पता, अगर आपको इस वेबसाइट का यूज़र नहीं पता है तो यहाँ से देख सकते हो, तो उसका भी बताया हुआ है। सो कॉन्टैक्ट्स पे जाओगे सो आप देखोगे बहुत सारे यहाँ पे कॉन्टैक्ट्स आपको सिंपली दिख जाएंगे। इनकी प्रोफाइल है, सारी प्रोफाइल है। अब देखो प्रोफाइल यहाँ से मैंने क्लीन अप कर दिया था तो प्रोफाइल की फोटोज़ डिलीट हो गई हैं, बट जब आप इसको सर्वर पे डालोगे तो यहाँ पे इसको डिलीट होने का कोई दिक्कत ही नहीं, ठीक है। मतलब आप यहाँ से आपके सारे कॉन्टैक्ट्स हैं, आप हर एक कॉन्टैक्ट को क्या, हर एक कॉन्टैक्ट को क्या कर सकते हो, यहाँ से डिलीट कर सकते हो, यहाँ से एडिट कर सकते हो, हर एक कॉन्टैक्ट को यहाँ से डिलीट और एडिट कर सकते हो। तो सिंपली अगर हम पहले वाले कॉन्टैक्ट को डिलीट करना चाहें तो हम यहाँ पे डिलीट पे क्लिक करेंगे, सिर्फ ओके कर देंगे। सो आप देखोगे आपका वो कॉन्टैक्ट सक्सेसफुली क्या हो जाएगा, डिलीट हो जाएगा, पहला वाला कॉन्टैक्ट डिलीट हो जाएगा। अगर आप इस कॉन्टैक्ट की डिटेल को अपडेट करना चाह रहे हो, सपोज यहाँ पे प्रोफाइल पिक्चर नहीं दिख रही है, सो आप क्या कर सकते हो, प्रोफाइल अपडेट भी कर सकते हो। इस पेन पे क्लिक करके आप यहाँ पे क्लिक कर दो एंड then नाम आ जाएगा, इसका निक नेम आ जाएगा, नंबर आ जाएगा, ईमेल आ जाएगा एंड then designation आ जाएगी और यहाँ पे उसके बारे में जो भी आपने लिखा होगा एंड then profile picture आप यहाँ पे चूज कर सकते हो, any profile picture that you want you can choose. तो मैं यहाँ पे कोई प्रोफाइल पिक्चर चूज कर लेता हूँ अपनी, ठीक है। सपोज मुझे ये अपलोड करना है, सो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा और सिंपली अपडेट पे क्लिक करूँगा। सो आप देखोगे प्रोफाइल अपडेट हो गई। That means हर एक कॉन्टैक्ट को डिलीट करने का और उसको अपडेट करने का यहाँ पे ऑप्शन है। सिंपली हम इस पर इसकी ईमेल पे क्लिक करके इस कॉन्टैक्ट को देख सकते हैं, इस कॉन्टैक्ट के बारे में देख सकते हैं, और जैसे इसको देखना है सो इसको देख सकते हैं, और ठीक है, बहुत सारे कॉन्टैक्ट्स को आप सिंपली देख सकते हो। यहाँ पे जो भी आपने अबाउट लिखा होगा एकदम बढ़िया सा आएगा, सब कुछ आएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे एक और मॉड्यूल है हमारे पास, तो कॉन्टैक्ट्स को ऐड करना, कॉन्टैक्ट को डिलीट करना, ये भी यहाँ पे दूसरा लिख देता हूँ, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे दूसरा जो है contact management, contact management, management हमें करना है। कॉन्टैक्ट मैनेजमेंट मैनेजमेंट में बेसिकली हाँ कॉन्टैक्ट को शो करना होता है, शो कॉन्टैक्ट्स करना है विद पेजिनेशन, पेजिनेशन या शो कॉन्टैक्ट्स लिख दो बस, कॉन्टैक्ट्स, एंड then आपको अपडेट करना होगा, update contacts, contacts and then add तो करना ही होगा, ऐड कॉन्टैक्ट्स। आप चाहो तो सर्च कॉन्टैक्ट का भी बना लो, क्योंकि बहुत सारे जब हो जाएंगे कॉन्टैक्ट्स तो वहाँ पे आपको दिक्कत होगी, तो आप सर्च कॉन्टैक्ट का भी एक मॉड्यूल ऐड कर सकते हो बाद में। फिलहाल मैंने यहाँ पे ऐड नहीं किया, बट आप चाहो तो ऐड कर लो। और सम यहाँ पे देखो एक पेजिनेशन का भी मैंने यहाँ पे ऑप्शन दिया है। एक बार में अगर आपके पास बहुत सारे कॉन्टैक्ट हैं तो आप एक पेज में यहाँ पे दस दिखा सकते हो, बीस दिखा सकते हो, पच्चीस दिखा सकते हो। Then यहाँ पे पेजेस आ रहे हैं, आप दो पे क्लिक करके दूसरे पेज पे जा सकते हो। और यहाँ पे बहुत बढ़िया से इंप्लीमेंटेशन मैंने की हुई है। देखो अगर लास्ट पेज पे हो तो नेक्स्ट यहाँ पे नहीं दिखाएगा, बट अगर आप वन पे हो that means पहले पेज पे हो तो आपको प्रीवियस नहीं दिखाएगा। तो ये सब इंप्लीमेंटेशन हम लोग क्या करेंगे, हम लोग सीखेंगे, हम लोग सीखेंगे कैसे हम लोग पेजिनेशन बनाएंगे। लास्ट यहाँ पे आप प्रोफाइल भी देख सकते हो, अपनी प्रोफाइल, अपनी प्रोफाइल आपकी फोटो है, इस प्रोफाइल को अपडेट का ऑप्शन भी है, यहाँ पे अपडेट कर सकते हो। आपकी यूज़र आईडी दिखा रहा है, आपका यहाँ पे ईमेल दिखा रहा है, आपका नाम दिखा रहा है, ईमेल आईडी दिखा रहा है एंड सिंपली रोल दिखा रहा है कि आप एडमिन रोल हो। सिंपली यूज़र रोल भी दे सकते हैं। तो बेसिकली ऑथराइजेशन जब करते हो तो आपको रोल अलॉट होता है कि आप एडमिन रोल हो तो आपको कुछ और फंक्शनैलिटी है, आप यही चीज़ें एक्सेस कर पाओगे और चीज़ें देख पाओगे। अगर आप यूज़र रोल हो तो आप वहाँ पे आपकी जो काम करना है या फिर जो भी परमिशन है वो कम होगी, कम चीज़ें आप कर पाओगे, एडमिन वाली फंक्शनैलिटी आपको नहीं मिलेगी। और सिंपली आपका जो अकाउंट है वो एक्टिव है, जो दूसरा एडमिन है या जो मेन एडमिन है, या अगर आप नॉर्मल यूज़र हो तो एडमिन क्या कर सकता है, आपको एक्टिव और डीएक्टिव कर सकता है, एक्टिव और इनएक्टिव कर सकता है, तो आपका अकाउंट यहाँ से लॉक हो जाएगा। तो ये सब हम लोग इस वीडियो में सारी चीज़ें बनाने वाले हैं। लास्ट में आप क्या कर सकते हो, सिंपली एग्जिट करके यहाँ से लॉग आउट कर सकते हो। जैसे लॉग आउट करोगे तो सिंपली आपका अकाउंट यहाँ से सिंपली लॉग आउट हो जाएगा। और ये सारी चीज़ें हम लोग बनाने वाले हैं अपने स्प्रिंग बूट से। तो यहाँ पे आप बहुत सारी चीज़ें सीखने वाले हो। कुछ टेक्नोलॉजीज मैं आपको बता देता हूँ क्या क्या आप सीखोगे, क्या क्या टेक्नोलॉजीज हम लोग यूज़ करेंगे काम करने के लिए। तो इसमें बहुत सारी चीज़ें यूज़ होंगी, जैसे स्प्रिंग बूट तो यूज़ होगा, बट आपको स्प्रिंग बूट तो यूज़ होगा ही होगा सब चीज़ प्रोजेक्ट वगैरह डेवलप करने के लिए, बट आपको यहाँ पे पता होना चाहिए स्प्रिंग एमवीसी के कॉन्सेप्ट्स पता होने चाहिए, कंट्रोलर वगैरह पता होना चाहिए। तो ये सब चीज़ पता है तो आप आसानी से कर लोगे। आपको जेपीए पता होना चाहिए, हाइबरनेट की बेसिकली हाइबरनेट की हमारी जो सीरीज है उसको तो ज़रूर एक बार देखिएगा, वहाँ से आपको मैपिंग वैपिंग करने का सब कुछ आइडिया हो जाएगा, ठीक है। तो जेपीए पता होना चाहिए तब आप मैपिंग वगैरह कर पाओगे। स्प्रिंग बूट तो आना ही आना चाहिए, तो आपको सीरीज बेसिकली देखनी ही देखनी है सारी, ठीक है। उसके बाद आप <coughs> इसमें जो एज अ व्यू यूज़ करेंगे वो थाइमलीफ यूज़ करेंगे। तो थाइमलीफ आपको पता होना चाहिए, थाइमलीफ से कैसे आप एलिमेंट्स दिखाते हो, कंडीशनल रेंडरिंग कैसे करते हो, ये सारी चीज़ें कैसे करते हो, ये सब चीज़ आपको पता होनी चाहिए। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग जो चीज़ें सीखी है वही यूज़ करेंगे, कोई एक्स्ट्रा यूज़ नहीं करेंगे। दूसरी चीज़, यहाँ पे एक नई चीज़ लाएंगे, हालांकि मैं अभी इसका ट्यूटोरियल नहीं बनाया हूँ, बट फिर भी ये चीज़ मैं आपको सिखाऊंगा। और लॉगिन लॉगआउट जो मैं मैनेज करूंगा वो बेसिकली स्प्रिंग सिक्योरिटी से मैनेज करूंगा, स्प्रिंग सिक्योरिटी से मैनेज करूंगा। अब ऐसा नहीं सिर्फ और सिर्फ यही ऑप्शन है लॉगिन लॉगआउट को मैनेज करने के लिए, एन नंबर ऑफ ऑप्शन है। आप मैनुअली काम कर सकते हो, सेशन वगैरह यूज़ कर सकते हो या कुकीज़ वगैरह यूज़ कर सकते हो, बट यहाँ स्प्रिंग सिक्योरिटी बाय डिफॉल्ट बहुत बढ़िया फीचर प्रोवाइड करता है। तो ये चीज़ भी हम लोग क्या करेंगे देखेंगे, बट हाँ यहाँ पे यूज़ करेंगे हम लोग स्प्रिंग सिक्योरिटी यूज़ करेंगे। क्या यूज़ करेंगे, स्प्रिंग सिक्योरिटी यूज़ कर, करेंगे। और डेटाबेस के रूप में तो आपको सब पता है, हम लोग यूज़ करेंगे MySQL, तो फिलहाल MySQL use करेंगे, बट सबको सेम है, आप कुछ कॉन्फ़िगरेशन चेंज कर दीजिए, आप यूज़ कर सकते हो पोस्टग्रेस यूज़ कर सकते हो, एसक्यूलाइट यूज़ कर सकते हो, N number of databases use कर सकते हो, या स्प्रिंग बूट में भी बाय डिफॉल्ट डेटाबेस है उसको भी आप यूज़ कर सकते हो, बट फिलहाल हम लोग यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं MySQL। IDs की बात करें तो फिलहाल मैं STS use करूँगा, इफ यू वांट आप इक्लिप्स यूज़ कर सकते हो, इंटेलिजे यूज़ कर सकते हो, और एन नंबर ऑफ आईडीज़ जो अवेलेबल हैं सब यूज़ कर सकते हो, नेटबीन्स यूज़ कर सकते हो। तो ये रही पूरी कहानी, क्या हम लोग बनाने वाले हैं, क्या क्या टेक्नोलॉजी यूज़ करेंगे, और सीरीज़ के लिंक्स मैं क्या करूँगा नीचे डाल दूंगा, आप उसको जाके ज़रूर देख लीजिए। ये प्रोजेक्ट सिर्फ और सिर्फ लर्निंग पर्पस के लिए, जिससे आप चीज़ें सीख पाओ, स्प्रिंग एमवीसी वगैरह कैसे यूज़ होता है, थाइमलीप कैसे यूज़ कर होता है, जेपीए कैसे यूज़ होगा, और स्प्रिंग सिक्योरिटी वगैरह कैसे यूज़ करेंगे। देन हम लोग बढ़िया प्रोजेक्ट बनाएंगे, जैसे ई कॉमर्स वगैरह हो गए या ई लर्निंग का प्रोजेक्ट हो गया, ये सब चीज़ हम लोग नेक्स्ट अपकमिंग वीडियोज़ में करेंगे। इस वीडियो के लिए इतना ही रखते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलेगा, क्योंकि हम लाते रहते हैं ऐसे ही टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियोस, प्रोग्रामिंग से रिलेटेड वीडियोस। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।